जैसे ही चुनाव फाइनल हुआ है, बहन कुमारी mayawati के ऊपर अलग अलग तरह के स्पेशलाइज तरीके से दबाव बनाया जा रहा है। उसी दबाव में एक और दबाव है जिसे मूर्तियों का है। बहन कुमारी mayawati के ऊपर मूर्तियों का आरोप लगा हुआ है और mayawati ने अपनी मूर्तियां लगाने का खर्च लौटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के बयान पर हलफनामा में कहा है कि लोगों ने इच्छा से मूर्ति लगी है। मंशा समाज सुधारकों और नेताओं के मूल्यों व आदर्शों का प्रचार करना था। उन्होंने साफ किया कि मेरी मूर्त जनता की इच्छा से बनी है। सुप्रीम कोर्ट में bsp सुप्रीमो mayawati की ओर से अपनी अपनी प्रतिमाओं को बनाने जाने की सही ठहराया और उन्होंने कहा कि लोगों की इच्छा के अनुरूप बने हैं। mayawati की ओर से दाखिल हलफनामे में कहा गया कि उनकी मूर्तियां या अन्य स्मारक बनाने के पीछे मंशा खुद का प्रचार करना नहीं है, बल्कि संतों, गुरुओं, समाज सुधारकों और नेताओं के मूल्यों को, आदर्शों को जनता के बीच प्रचार करना है। सुप्रीम कोर्ट में mayawati की ओर से दाखिल एफिडेविट में कहा गया है कि ये प्रतिमाएं लोगों की इच्छा का मान रखने के लिए विधानसभा में सहमति से बनवाई गई हैं। इसके लिए जो निर्माण कार्य हुआ है उसका बजट विधानसभा से पास किया गया था। सुप्रीम कोर्ट में याचिकाओं के रविकांत की ओर से दाखिल अर्जी में कहा गया है कि 2007 में mayawati सीएम बनने के बाद bsp के चुनाव चिन्ह हाथी और अन्य मूर्तियों के निर्माण पर सरकारी खजाने का दुरुपयोग किया गया था। बहन जी ने साफ किया है कि कोई भी प्रचार के हिसाब से नहीं किया गया है और जो हाथी का सिंबल है वो बसपा का अलग है और जो मूर्तियां लगी हुई हैं वो welcome का सिंबल है, जिससे पार्कों की सौंदर्यता बढ़े, क्योंकि हाथी का सिंबल कोई बहन कुमारी mayawati ने नहीं लगाया है। पुरानी जितनी भी हैं जगहों पर अधिकतर हाथी welcome के लिए ही खड़ा दिखाई देता है।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।